जय हिंद दोस्तों, ये पूर्व सैनिकों की चिट्ठी है honourable president of India, honourable prime minister of India and honourable defence minister of India. जवानों ने अपना दर्द बताया है, पिछले चौदह साल का दर्द हो या एक साल का जंतर मंतर पर दर्द हो, और इस दर्द भरी चिट्ठी में बोला है छोटी सी मांग को लेकर सरकार हमें इतना अनदेखा कर रही है, इसके लिए अब हमें मीडिया को चिट्ठी देनी है, विपक्ष के लीडर को चिट्ठी देनी है, राज्यसभा या लोकसभा के संसद सदस्यों को चिट्ठी देनी है कि कम से कम आप हमारी मदद इस तरीके से कर सकते हो कि हमारी एक छोटी सी मांग है, और ऐसी मांग जिस पर सब कोई भरोसा करता है न्यायपालिका के ऊपर, और हम चाहते हैं कि न्यायपालिका का एक आदेश हमारे लिए लागू हो और जो भी विसंगतियां हैं वन रैंक वन पेंशन की, जो भी जवानों की अनदेखी है, चाहे इक्वल एमएसपी की बात है, डिसेबिलिटी पेंशन की बात है, एक पूरा दर्द उकेर के रखा है। ये हम सब लोगों का दायित्व बनता है कि ये आप तक पहुंचे और आप इसको आगे पहुंचाएं कि आखिर ये एक संदेश लगभग तीस लाख सैनिकों तक जाना चाहिए। और आप ये समझ सकते हो कि आखिर इसमें गलत क्या है और आखिर हमारी मांग कितनी बड़ी है जो कि सरकार सुन नहीं रही है और सरकार चुनाव में कूद रही है, हमें कुछ न कुछ और नए तरीके अपनाने के लिए मजबूर कर रही है। जरा इस चिट्ठी का विश्लेषण करते हैं। ये लिखा है सबका सैनिक संघर्ष कमेटी की तरफ से है, आप ये देख सकते हो, रेफरेंस नंबर लिखा है नौ फरवरी, यानी ये चिट्ठी आज, आज के दिन गई। Honourable president of India, subject है देश की रक्षा के लिए जान न्यौछावर करने वाले जवानों की विधवा, वीरांगना और देश की रक्षा करते हुए अपनी छाती पे गोली खाने वाले अपाहिज जवान सूरमाओं, देश के लिए 1962, 65, 71 और कारगिल, कारगिल युद्ध में शहादत देने वाले और डिसेबल होने वाले उनके परिवार और बहादुरी के मेडल परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र, सेना मेडल आदि प्राप्त करने वाले विजेताओं द्वारा बीस फरवरी दो हज़ार तेईस से जंतर मंतर पर एक साल से लगातार अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन करने के बाद केंद्र सरकार द्वारा मामूली सी मांग न मानकर सैनिकों का अपमान करने संबंधी, यानी जो सरकार सैनिकों के नाम पर बिल्कुल सत्ता में आई है और सैनिकों की बात हमेशा करती है, वो सैनिकों का सीधे सीधे अपमान कर रही है। इसलिए कि मांग ही हमारी कुछ नहीं, हम नहीं कह रहे आप हमें सत्तर लाख दीजिए, करोड़ दीजिए, इतने दीजिए, ये बढ़ाइए, हम कह रहे हैं आप हमारी बात सुनिए, क्योंकि आपने पैसे दिए हैं लेकिन आपके पैसे हम तक नहीं पहुंचे हैं जो कि योजनाबद्ध थे। इसके विपरीत श्रीमान जी, अब चिट्ठी का आप सुनिए, आपको जरूर सुनना होगा, एक मिनट निकाल के सुनना होगा। निवेदन है कि हम पूर्व सैनिक जवानों की मांगों को लेकर पिछले चौदह सालों से संघर्षरत हैं, जिसके लिए हम जंतर मंतर पर दस दिन की भूख हड़ताल की, रामलीला मैदान में दस दिन की भूख हड़ताल सहित पानी की टंकियों पर चढ़े, रेल रोको आंदोलन किया, प-, शंभू रेलवे स्टेशन पर किया, पाकिस्तान से आने वाली सद्भावना बस को रोककर प्रदर्शन किया, जंतर मंतर, इंडिया गेट आदि दर्जनों प्रदर्शन कर चुके हैं। अगर सैकड़ों मांग पत्र माननीय राष्ट्रपति जी, प्रधानमंत्री जी, रक्षा मंत्री जी को सौंप चुके हैं, यानी इतनी एक्टिविटीज, इतने धरना प्रदर्शन आंदोलन करने के बाद 20 फरवरी से लगातार हम जंतर मंतर पर एक मामूली सी मांग का सुप्रीम कोर्ट के तीन रिटायर्ड जजों की कमेटी बनाने की मांग को लेकर अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। इस समय अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन को एक साल पूरा हो चुका है। श्रीमान जी, सबसे ज़्यादा केंद्र सरकार ने सेना और न्याय व्यवस्था का ढिंडोरा पीटा, लेकिन दोनों ही मामलों में केंद्र सरकार खुद पर अमल करने में फिसड्डी साबित हुई है, यानी न्यायपालिका पे केंद्र सरकार को भरोसा नहीं है। श्रीमान जी, केंद्र सरकार कोई भी बात हो, चाहे विपक्ष के आरोप प्रत्यारोप की हो और कोई मामला हो, केंद्र सरकार मीडिया में आकर नसीहत देते हुए बयान देती है कि उन्हें भारत की न्याय व्यवस्था पर भरोसा नहीं है क्या? तो हम केंद्र सरकार से पूछते हैं, क्या केंद्र सरकार को देश की न्याय व्यवस्था पर भरोसा नहीं है? जो केंद्र सरकार ने पूर्व सैनिक जवानों के जंतर मंतर पर एक साल से चल रहे धरने, जिसमें मांग है कि तीन सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जज की कमेटी बनाकर हमें दूध का दूध पानी का पानी किया जाए, इस पर गौर क्यों नहीं कर रही है? न्याय व्यवस्था की सर्वोच्च अदालत सुप्रीम कोर्ट के तीन रिटायर्ड जजों की मांग को क्यों अनदेखा कर रही है? श्रीमान जी, देश की रक्षा के लिए जान न्यौछावर करने वाले जवानों की विधवा, वीरांगना, इन सभी इन सभी की ये मांग है, पर यह बात समझ में नहीं आ रही कि केंद्र सरकार का नज़रिया देखकर लगता है कि केंद्र सरकार को देश के सैनिकों से नफरत है। क्या पूरे विश्व में किसी देश के पूर्व सैनिकों ने कभी किसी मामूली मांग को लेकर एक साल अनिश्चितकालीन धरना दिया, जिसकी उदाहरण पूरे विश्व में कहीं नहीं मिलता है? जंतर मंतर पर आप हालत देख रहे हो। दूसरी, आपने अग्निवीर व्यवस्था को लाकर केंद्र सरकार ने अपना एक जबरदस्ती सेना के अंदर ये आपने योजना थोपी है, जो कि आप देख रहे हो कि आज सड़कों पर उसके खिलाफ किस तरीके सा किस तरीके आंदोलन चल रहे हैं। श्रीमान जी, यह योजना भी देश की सुरक्षा के लिए खिलवाड़ है, सेना की प्रतिष्ठा भी कम हो रही है। श्रीमान जी, सेना में देश का जवान जब सेवा करता है तो उसके बूढ़े माँ बाप, पत्नी, बच्चों की उसको चिंता नहीं होती थी, क्योंकि जवान बेफौक बेखौफ होकर देश के दुश्मनों से लोहा लेता था। अगर मैं देश की सेवा करते हुए शहीद भी हो गया तो मेरा देश, मेरा देश की सरकार, मेरे परिवार और मेरे शहीद होने के बाद किसी चीज़ की कमी नहीं होने देगी। सरकार मेरे परिवार को पूरा मान सम्मान देगी, बच्चों को शिक्षा देगी, सब कुछ देगी। पहले भी ये बातें सच थीं, क्योंकि केंद्र सरकार शहीद परिवार को उच्च पेंशन तथा बच्चों की फ्री पढ़ाई करवाने सहित बहुत सारी सुविधाएं प्रदान करती थी और आम पब्लिक भी शहीद परिवार का पूरा मान सम्मान देते थे। लेकिन अफसोस, अग्निवीर योजना में आप देख सकते हो शहीद हुए अग्निवीरों को शहीद का दर्जा भी दूभर हो गया है। श्रीमान जी, अग्निवीर योजना के तहत शहीद हुए जमीन आप परिवार को एक करोड़ रुपए बीमे की राशि प्रदान करेगी। इसके अलावा केंद्र सरकार शहीद अग्निवीर परिवार को कोई सहूलियत नहीं देती है।
उन्होंने तमाम चीज़ें इसमें लिखा हुआ है और उन्होंने कहा है कि अग्निवीरों के ऊपर प्रकाश डालते हुए अंत में उन्होंने वन रैंक वन पेंशन, श्रीमान जी आपकी सरकार अग्निवीर के ऊपर डाला कि दोबारा आपसे अनुरोध है कि आप न्याय व्यवस्था पर भरोसा रखने का पाठ पढ़ाने से पहले ये विचार जरूर करें कि न्याय व्यवस्था में विश्वास रखकर माननीय सुप्रीम कोर्ट के तीन रिटायर्ड जजों की मांग को मानिए और न्याय व्यवस्था पर हम भी भरोसा करते हैं, आप भी भरोसा करिए और एक कमेटी गठित करने की ज़रूरत है। श्रीमान जी दोबारा निवेदन है कि एक साल से हम लोग जंतर मंतर पर बुरी तरह लड़े हैं। रक्षा मंत्री जी के खिलाफ चुनाव लड़कर वोट की चोट देने का ऐलान हम कर चुके हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी के भी खिलाफ हम पंचानवे साल के एक बुजुर्ग को खड़ा करेंगे, चुनाव में मैदान में उतारेंगे। जो भी होगा हम अपना संदेश जन जन तक पहुंचाना चाहते हैं। यानी दोस्तों इसमें हरपाल सिंह, वाईपी सिंह मध्य प्रदेश, कपिल देव, एसपी घोषण, नलिन तलवार के साइन हैं और अपोजिशन जो पॉलिटिकल पार्टी के लीडर हैं उनको दिया जाएगा, मुद्दा उठाया जाएगा, संसद में उठाने की रिक्वेस्ट करेंगे, सोशल मीडिया पे उठाने के लिए हम लोग प्रयास रहते हैं, नेशनल मीडिया पे हम लोग बिल्कुल ज़रूर करेंगे। क्या आपको लगता है ये मांग बहुत बड़ी है? क्यों सरकार हमारी अनदेखी कर रही है, इसके बारे में आप ज़रूर कमेंट्स करिए। क्यों लगातार हमें सरकार मजबूर कर रही है कि आप वैसा ही करिए जैसे ट्रक ड्राइवरों ने किया था, आप वैसा ही करिए जो अभी फिर किसान आंदोलन शुरू हो गया है, आप वैसा ही करिए जो दूसरे रेल रोको जिस तरीके से है। क्या ये सेना, हर एक लोग बुद्धिजीवी बात कहते हैं कि सैनिकों के लिए शोभा की बात नहीं, लेकिन सैनिकों की मजबूरी अब सरकार भी सुने, विपक्ष भी सुने और जनता भी सुने, आम जनता भी सुने, पूर्व सैनिक भी सुने। दोस्तों ये मुद्दा बहुत गंभीर इसलिए है कि यानी आप समझ सकते हो कि OROP three का भी समय आ गया है। यदि सरकार ने इसमें बदलाव नहीं किया तो वन रैंक वन पेंशन सिर्फ अफसर रैंक अफसर पेंशन बन के रह जाएगी और ये हमारे लिए शर्म की बात है। यानी हमारी इस तरह अनदेखी का मतलब हम पूर्व सैनिक नहीं है, जो सेना में सेवारत हैं वो भी कल आके पूर्व सैनिक होंगे। इसलिए आपको इसमें सहयोग देना बहुत ज़रूरी है और इस लेटर को ज़्यादा से ज़्यादा वायरल करें। धन्यवाद।